जब हम अपने आत्मा के साथ जुड़ते हैं, अपने आपको जानने का प्रयास करते हैं, यह जो मारग है, यह जो प्रेम, अपने सेल्फ लव का जो मारग है, आत्मा को जानने का जो मारग है, शुरू शुरू में इस मारक पर चलते हुए भीतर अपने आप से परिचा होता है खुद से परिचा होता है, अपनी कमजोरियों से परिचा होता है और उस कंजोरियां जो हैं वो अंधेरे के रूप पर दिखती है वो कमजोरी हैं जब अपने आप को इंसान देखता है न तो खुद के अंदर सिर्फ अंदेरा ही अंदेरा दिखता है समझ नहीं आता कि ये कौन सी यात्रा है जो गहन अंदकार में है पहली बात तो ये समझें ये अंदकार आप ही का क्रियेट किया हुआ है क्योंकि इन आखों ने सदा बारी देखा है इसको भीतर का पता ही नहीं है इसको भीतर का पता ही नहीं है दिया दूसरे को रोशन कर सकता है दिया अपनी नीचे का अंदकार नहीं मिटा पाता तो ये आत्मा के अंदर शक्ति तो ऐसी है कि संपूर्ण संसार को रोशन कर दे लेकिन ये खुद को खुद से नि देख पाती इसलिए खुद को देखने के लिए ही किसी दूसरी की का साहरा लेना पड़ता है इसलिए परमात्मा ने संसार की रचना की जो लोग कहते हैं संसार आखिर बनाया क्यों इसलिए बनाया कि आपके नीचे का अंदर आप दूसरे के नीचे का अंदगार मिटा सके और कोई आपके नीचे का अंदगार मिटा सके इसको समझना बहुत जरूरी है इसके बिना इस दर्टी का रह से समझ में नहीं आता इसलिए दूसरे जरूरी है लेकिन सभी आपके कल्यान हेत्व हों सभी आपका अंदकार मिटाने वाले हों ऐसा बिल्कुल भी नहीं लोग आपको गिराने वाले हैं लोग आपको और अंधेरे में धकेलने वाले हैं बुद कहते हैं कोई कल्यान मित्र चाहिए कोई आत्मा का कल्यान के सुषकुचने वाला चाहिए जो आपका अंदकार मिटा सके बस उसी को उनने गुरू कहा टीचर कहा गुरू कहा कि ऐसा जो भीतर का अंदकार मिटाए, लेकिन अंदकार मिटाने तक जब आपका अंदकार मिट जाए तो सीमित मत रहना, किसी और के लिए आप भी टीचर बन जाना, किसी और को समझा देना, किसी और के लिए आप भी अंदकार मिटाने वाले बन जाना, परमात्मा का तो सबको सेम बक्षी सबको वो एक जैसी क्रपा सब पर कर रहा है अब आपने अपनी क्रपा करनी है सब पर क्रपा है उसकी लेकिन आपने खुद की क्रपा अपने उपर करनी है अपने आपको लगातार खुद पर मेहनत करनी है खुद से ही, खुद के ही, मानो अपने आपको ही अपने आप से खुद से पकड़ कर उप उचा उठाना है गहन दुख के दिनों में कोई साथ नहीं होता गहन दुख के दिनों में किवल आप और आपकी अपनी ताकत ही साथ होती है ज्यादातर लोगों को ये लगता है कि भगवान को बुला लो परमात्मों को याद करेंगे दुख में खाम आएगा मैं जब भी परमात्मों को बुलाता हूँ तो दो रास्ते हैं ना एक तो वो उसको प्रभू मानकर कि प्रभू आप आओ आप बल्वान हो ताकतवर हो मैं कमजोर हूँ बुद्धिहीन हूँ नेरी हूँ ऐसा हूँ वैसा हूँ मतलब अपने आपको परमात्मा सब कुछ है और हम कुछ भी नहीं है ऐसे कहके मानना, नहीं, मेरा ये रास्ता नहीं है मेरा ये रास्ता नहीं है, मेरा रास्ता स्वरे डिफरेंट है मैं कहता हूँ कि अगर आप वो हो और वो आप सर्व समरत हो सब कुछ आपके पास है, सब कुछ आपके पास है, घट-घट में आप ही समाए हो, तो मेरे घट में भी आप ही समाए हो, जाहिर से बात है, और अगर आप ही समाए हो, आपके पास कौन से कमी है, ना आपके पास ताकत की कमी, ना आपके पास ज्यान की कमी, ना आपके पास प् कमी क्यों रह जाए, तो मेरे भीतर की कमी को मुझे दूर करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे अपनी बुद्धी को उसकी बुद्धी में लीन करना पड़ेगा, मैं कहते हूं, या तो मैं तुझ में लीन हो जाओ, या तू मुझे में लीन हो जाओ, बेस्ट क् भी नहीं, दोनों में कोई फरक नहीं है, दोनों भाशा एक ही बोल रहे हैं, थोड़ा सा बस कान को यहां से ना पकड़ा, कान को यहां से गुमा के पकड़ लिया, इतनी सी बात है, इस बात को clear समझना है, यह भाशा कि मैं empowered हो जाऊं, यह जादा उत्तम है, मेरे इसाब से यह साथ से जद आच्छा है मैं अवेकन हो जाओं मेरी ताकत बढ़ जाए क्योंकि अगर मेरी ताकत है मेरी ताकत है एक तुम कहते हैं तुम देना साथ मेरा एहम नवाज तुम साथ देना तुम तुम बनकर साथ ना देना तुम मैं बनकर साथ देना मेरी ही भीतर मेरी ही ताकत ब परमातमा आपको कहते हैं कि दुख में परमातमा आपका साथ देता है, अगर भक्त से कुछ नहीं हो पादा तो भगवान करते हैं, यह कुछ सही है, पर यही भगवान, अगर मेरी आत्मा बनकर मेरी भीता ना जाएं, तो भक्त ही भगवान हो जाएं, यह ज़्यादा उत्तम लेकिन भक्त को अपने आपको उसकी लाइक बनाना पड़ता है, उसकी ताकत इतनी विराठ है, तो खुद को शुद करते हुए, पवित्र करते हुए, उतना विराठ बनाना, उस महानूर्जा को अपने भीतर आत्म साथ करना, यह हमारा लक्षे है, कि आप हम उसके लाइक हो जाएं, इसको सरफ जानने की जरूरत है, ध्यान अपनी जगा एक रास्ता है, ध्यान में हम क्या कर रहे हैं, अपनी कमजोरियां ढूंड रहे हैं, तो ध्यान में जब ये कमजोरियां सामने आए ना, बुरा नहीं समझना, है मुझे अंधीरा दिख मुझे ऐसी गलत चीज क्यों सामने याद आ गई, मैंने कुई बुरी बाते हैं, कुछ नेगेटिव बाते हैं, कुछ फाल्टू के बाते हैं, ऐसी दिमाग में आते रहती हैं, और हम आपे घवर आ जाते हैं, नहीं, इसा मुझे नहीं होना चाहिए, नहीं घवराने की तो आपके डर जाते हैं, इतना कैचरा, नहीं घवराने की क्या होगा है, थोटी जाड़ो दो गर लग जाएगी, उससे ज़दा क्या होगा, एक बार मोटी जाड़ो लग जाएगी, और एक बार बारीक वाली लग जाएगी, और उसके बाद पोचा भी दोबार लगा क्या होगा, इस से जदा क्या? तो अपनी कमिया जब देखी, अपने अंदर का जो अंदकार है, उसके अंदर जो कमिया देखी, तो हमने क्या किया? दोगर पोचा लगा दिया, बात तो इतनी सी है, दोगार जाड़ो लगा दी थोड़ी सी, सफाई कर दी फिरना क्या है, नीट्रल हो कर देखना और खुद को अपने ताकत याद दिलाना कौन हूँ मैं, ओम हूँ मैं, मतलब मैं परमातम स्वरूप हूँ आपको खुद को नेरा से चुटकारा दिला दो, प्रबु ऐसा कर दो ये वाली भाशा में न, हमेशाद दूसरे पर डिपेंडेंट रह जाते हैं बात समय मैं आरे हैं, दूसरे, परमातम है, जब परवोर में एक ही है जब आत्मा और परमात्माईएख है तो मुझे मैं बनकर मिलना दुखत स्थिति में मैं तुझे पुकालने रलाए को बनू ही न ऐसा भी स्थिति आ जाती है लोगों के उपर केना पड़ता लेकिन सृतिया जाते हैं, श्रीर ऐसा कभी कभी इतना मतलब ऐसी अवस्ता होती है दुख वाली अवस्ता होते हैं, पीडा वाली कि आसं ने कोई साथ देने वाला ने होता, तो हर जगा थोड़ी व्गवान आते फिरेंगे, व्गवान आये तो मेरी आतम बनकर और अपनी ताकत अपनी पैसा है। अपना पैसा अपना ही पैसा है। बेशक कोई कितना कहा दे चिंता मत कर। मेरे पात बहुत पैसा है। तुम्हारा दोस्त कहा दे, कि जुरूत के टाइम बुला लियो, बहुत पैसा है, बहुत कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सच मुझा आप दूसरे के पैसे पर डिपेंडेंट रहते हो क्या, दे देगा, कोई बात नहीं, आपको खुद से खुद का कमाना पड़ता है, किसी घर म कितने भी खुशियां क्यों ना मन रही हो, उसकी खुशियां से आपकी पीड़ा दूर नहीं हो जाएगी, आपकी पीड़ा दूर करने के लिए आपको खुद effort डालने पड़ेंगे, आपको खुद के साथ अपने घर में दवा रखनी पड़ेगी, उसका इंतजाम करना पड मेरी है, मेरी चीजें सर्वोपनी हैं, इसलिए मेरे को अपनी बिमारियों का इलाज भी मुझे ढूनना पड़ेगा, दूसरा कितने भी आशवासन दे दे, दूसरा दूसरा है, किसी foreign author ने एक book लिगी, उस book का नाम है, the other is hell, the other is hell, कोई दूसरा जो भी है, जो भी है, वो न स्वार्थ, स्वा के अर्थ है, तू ही परमार्थ, स्वान्त सुखाए, बहुजन हिताए, यहीं से पैदा होता है, अगर मैं capable हूँ, तो मेरे द्वारा और भी सुखी हो जाएंगे, अगर मैं खुद को इन सुखी रख पाता, तो दूसरे मुझ से कहां सुखी हो पाएंगे स्वान्त सुखाए, बहुजन हिताए, तो पहले मुझे खुद के लिए अंदे capable होना पड़ेगा, all capable, all powerful, all mighty, all ताकतवर होना पड़ेगा, तो अपनी capability बढ़ाने पर जोड़ दें, अपनी capability बढ़ाने पर जोड़ दें, और याद रखना दूसरों के बरोसे पर नी रहना क बच्चे करेंगे, बच्चे करेंगे, बच्चे नहीं करते, देखा है, उन्हीं बच्चे उठाकर, माता-पिता को ठाकर, बजरुगों वाले घर में जाकर डाल देते हैं, senior citizens के जो जगाब बनी होती है, वहाँ जाकर बेजाते हैं, बेजाते हैं, क्यों ऐसा होता है, सोचक अच्चो पर मुझे बहुत ट्रस्ट है, वरोसा है, अपनी आत्मा के सिवा किसी पर वरोसा न करना, किसी पर वरोसा नहीं, बस खुद, खुद पर, खुद पर, अपने आप पर, अपनी आत्मा पर वरोसा, अपने आपको स्ट्रोंग मनाना, अपने आपको जगाना, अपने आ पर नकारात्मक चीज़ों से हम बचा के करते हैं, अपने आपको समझाते हैं, अपने कमजूरियों को कंट्रोल करने के लिए मन आलसी होता है, तो खुद से खुद को बात करते हैं, खुद को समझाते हैं, उठ रहे मना, उठ, उठ तेरा ब्रह्मुरत निकलता जा रहा है, अम बहुत बड़ी बात है लोग जब किसी को थोड़ा फ्रेम दो तो कि आपका साथ सदा बना रहे कर तुमाню तुमारा अपनी आत्मा के साथ सथ बना रहेए मित्र ? मित्र याद रकना तुम अपनी आत्मा को मजबूत बनाना दुप के समय कोई साथ ही नहीं होगा कोई साथ ही नहीं होगा तुमारी आत्म ही साथ ही ओगी इसविए पनी आत्म को strong बनाना powerful बनाना अपनी ताकत को जगाना जब शिव हम का चैन्ट करना तो शिव इंपोर्टन नहीं है, हम इंपोर्टन है, शिव हूँ मैं, आनंद हूँ मैं, सचिदानंद हूँ मैं, इसका मतलब एहनकार नहीं है यह, एहनकार नहीं है, एहनकार यह कहता है कि मैं स्रेष्ट हूँ, दूसरे नहीं है, मैं नहीं कह रह हैं सिरफ उनको जानना और जगाना इसको अच्छे से दिमाव में बिठा लेना खुद के अंदर ही खुद अंतिम समय अंतिम हर डिफिकल्ड कंडिशन में आपकी अपनी आत्मा ही सहयोगी बनेगी कोई दूसरा नहीं बनेगा तकलीफ आपको हो पडोसियों की कितनी भी दवा इस तरह इसलिए गरबर कर जाती है ध्यान रखना जब बात कहनी पड़ते तो पूर्णता के साथ कहनी पड़ती है किसी का पक्ष या पक्ष की बात नहीं होती मेरा बेटा है ना साथ नहीं भाएगा बेटों के हालत देखा लेकर लास्ट में क्या होती है तुमने धन का मैंने बनाया कंट्रोल बच्चे को कैसे कैसे देदूं जब तक मैं हूँ मेरी ही कंट्रोल में चीज़े रहें मेरी ताकत मेरी ही ताकत है मेरी ही ताकत है मेरा पैसा मेरा ही पैसा है दूसरे के पैसे पर दूसरे की ताकत पर दूसरों के रिष्टे पर दूसरों के प्रेम प कि मैं सब को बांट सकूँ, मारभाव क्या है, खुद के साथ इतना हो, मैं सब को बांट सकूँ, सब को दे सकूँ, क्यों ना दूँ, क्यों ना दूँ, ये परमात्मा इतना दे, कि मैं सब को दे सकूँ, इतना दे, और देने को कमी रखिया उसने, हम विखारी कितना मांगते ह तो बात अलग मैं इतना मांग रहा हूं मैं अपने लिया नहीं मांग रहा हूं सभी के लिये मांग रहा हूं। जब हम रह चाने offend को दे, जब हम ये बात करते हैं तो परमात्मा भी जानता है कि उर्जा मेरी ही उर्जा बन जाए तू मुझ में मैं बन करा भगवान को कह रहे है तू मुझ में मैं बन करा मेरी ताकत बन करा मेरा पेशेंस बन करा मेरे दिल में प्यार बन करा पैसा बन करा युपी सब चाहिए बिना पैसे के भी संसार मानने वाला नहीं, मेरे पास पैसा बन करा, पैसा से मैं दिल सकू लोगों को, होगा तो दूंगा, होगा तो दूंगा, नहीं होगा तो कहां से दूंगा, ताकत बन करा, मोटिवेशन बन करा, हिम्मत बन करा, जब मेरे भीतर कुछ होगा, तो बांटा भी जा सकेगा तो परमात्मा से यही मांग रखना हिम्मत मांगना ताकत मांगना पावर मांगना और उसे कहना कि मेरी आत्मा बनकर मेरे भीतर बैठ मैं खुद को जगा पाऊं और मेरे द्वारा सुनसार जागा जा सके यही मांग रखना बात को समझ लेना समझ में आ रही है क क्यों कहा जा रहा हैं। और क्यों कहा जा रहा है। मेरे किस गूद्धा पास प्रह सब कुछ का widen झो मुझे मिला वही मेरे का dado जो मुझे मिला वही मेरे काillance इसलिए खुद के ओपर वह वहgyptी कंसे बंदंधा पास इसी को Self-Dependency बोलते हैं अपने उपर डिपेंडेंट हूँ मैं, अपनी ही उपर डिपेंडेंट हूँ, खाना बनाना नहीं आता, किसी पर डिपेंडेंट होगे, वो आपको गुलाम बनाएगा, किसी दिन नहीं आया, खाना बनाने वाली नहीं आई, किसने खाना नहीं बनाया, जैसा बनाया, उल्टा बनाये सिदा बनाये तो मैं खाना पड़ेगा मजबूर हो जाओगे परमात्मा मजबूरी किसी को ना दे तर्फ डिपेंडेंट बनाये जब जरूरत पड़े कंट्रोल अपने हाथ में ले लेना, जब जरूरत पड़े, जब जरूरत पड़े, कंट्रोल अपने हाथ में ले लेना, और अपनी ही ताक्त से चीजें चलाई जाती हैं, इसी तरह पैसे के मामले में, रिष्टों के मामले में, सेहत के मामले में, दुनिया कितनी ही आपकी, कि के अड़ोसी पड़ोसी क्यों ना हो पर सेहत का ख्याल श्रीर का ख्याल जो आपने खुद का रखाओगा वही काम आएगा दूसरे कितना भी कर लें दूसरे दूसरे हैं आप नहीं हैं याद रखना अपनी सेहत का अपने श्रीर का अपने आपका ख्याल आपने खुद रखना तो खुद के परी काम करना है, खुद के साथ ही, बसिको Self Love बोलता हूं मैं, बुरा नहीं है, बिलकुल भी बुरा नहीं है, situकि हमने कभी खुद के साथ प्यार करना सीखा नहीं, इसलिए हम हमेशा दूसरे को महतर देते आए हैं, और खास दोर पेस्थरी का तो mindset ऐसा बनाय जाता है कि बस दूसरों के लिए कुर्बान हो जाओ दूसरों के कुर्ब लिए कुर्बान हो जाओ बस मेरा बेटा मेरी बेटी मैं बोलता हूं जो मैं कांसल करता हूं कांसलिंग करता हूं जिन में अगर 20 लों की कांसलिंग उना पंद्रा लेडिस होती है और लेडिस भी अप प्रिश्टेदार को ये प्रोब्लम मेरे सफुर को ये मेरी सास को ये खुद को तुम्हें क्या है भई तुम अपनी बात भी करोगे नहीं करोगे तुम्हारी को ग्रोथ हो रही है कि नहीं हो अपने बारे में मैं बोलता है तुम अपने बारे में क्या नहीं अपने सब ठीक है मेरा सब ठीक है, तुम्हारा सब ठीक कैसे है, तुम्हारी अपनी भी कोई हस्ती है के नहीं है, ये ठीक, वो ठीक, वो ठीक, वो ठीक, सब ठीक, इसके ठीक है, सब के बारे में सोचा, उसके बारे में सोचा, उसके बारे में सेचा, अपने बारे में कभी नहीं सोचा, इस स्व पुर सिरफ दूसरों पर फोकस बना रखा है, दूसरों पर नहीं, खुद पर फोकस, मुझे खुद को खुद से ठीक रखना है, मैं, मैं अपने लिए हूँ, और जो अपने लिए पा लिया, जिसने अपने आपके अंदर पा लिया, जिसने अपने आपको परमात्मा के बीत र कार नहीं नरिये है मैंने कह आप और मायुंए आणको देख कर बोला अपनी आत्मा को देखकर अं कि इतना बड़े और विराटना सही छोटा सही अपने घर के लिए तुछ सूरज ना सही, दिया सही, अपने घर का अंदिरा तो मिटा सकता है, सूरज ना बन पाए तो बन के दीपक जलता चल, बन के दीपक जलता चल, अपने दिये से खुद को ही रोशन कर, लेकिन दिया भी ऐसा बन, पहले अपना अंदकार मिटा, और फिर दूस सा रख अपने आपके उपर वो समय आएगा बहुत अच्छे से वो समय आएगा सोच को अपनी ले जाओ उस शिकर पर ताकि उसके आगे सितारे भी जुख जाएं ना बनाओ अपने सफर को किसी कश्टी का महताज चलो इस शान से कि दूखां भी रुख जाए चलो इस शान से क किसी कश्टी का महताज नहीं करना अपने आप पर डिपेंडेंट रहने कश्टी भी में पतवार भी में यह एहंगार नहीं है इस सेल्फ डिपेंडेंसी कहलाती है इस बात को बहुत अच्छी से समझ लेना यही जजबा रखना यही जजबा रखना हर हर डिफिकल्टीज आ क्या यहीं से जल भी निकलेगा न मायूस हो न गबरा अंधेरों से मेरे साथी इनी रातों के दामन से इनी रातों के दामन से इस सुनहरा कल भी निकलेगा यहीं से निकलेगा डेफिनेटली निकलेगा तो इसको अच्छे से अच्छे से अपने दिल में भरोसा पक्ता कर लेना समय बस इतना ही है थेंक यू वेरी मच उमीद करता हूँ बात पूरी समझ में आगी होगी जब तूटने लगे होसले तो बस ये याद रखना बिना महनत के हासिल तक तो ताज नहीं होते ढूंड लेना अधेरों में मंजिल अपनी जुगनु कभी रोशनी के मौताज नहीं हो होते हैं कि बाहर जब लाइट जलेगी तब हम चीजें ढूंडेंगे उन्हों अपनी ही लाइट अपनी ही भीतर लेकर चलते हैं बस इतना ही सही जुगनु ही सही थोड़ा सा थोड़ा सा प्रकाशी सही अपने आप कोई प्रकाशित कर लूं अपने आस पास का अंदेरा में चालूँ हो जाएगा, तू एक दिन तु दिया धंग से बंजा, पर्मात्मा तुझे बना दे तो कह देना, तू दिया ही बन जा, पर्मात्मा तुझे सूरज खरते चले जाना और अपनी ही आत्मा के अंदर पर्मात्मा को जानकर अपनी ही आत्मा को लगातार अप्ग्रेड करके लेकर चलना. Thank you very much. बहुत बोश बात नहीं कर रहा हूं कि प्रभू तुमी मेरे सब कुछ हो, तुमी मेरे सब कुछ हो, बस वहां तक बात ठीक है, प्रभू तक बात ठीक है, लेकिन प्रभू तुमी सब कुछ हो और तुम मेरे भीतर समाए हो, मेरी बात अससे एक स्टेप और आगे जाती है, सब लवतम में बात समझ में आ रही है जरूरी है यह जरूरी है कॉन्फ्लिक्टिंग लग सकती है आपके मन को लेकिन जरूरी है राइट थैंक यू वेरी मच बहुत बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया